Hello friends, welcome to zedtech. दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं क्या Narendra Modi जी या BJP एनडीए गवर्नमेंट 2017 का असेंबली Gujarat Assembly इलेक्शन जीत पाएगी या नहीं, और वो अगर जीतेगी तो वो कैसे जीतेगी, ये इस वीडियो में हम ये देखेंगे। सो आप इस वीडियो को ज़रूर पूरी वीडियो देखें। चार्ट्स, ग्राफ्स और रिलेटेड डेटा के ज़रिए आपको ये वीडियो शो करेगी। देखिए, अब ये Narendra Modi ji and BJP remains far ahead of rivals in popularity, कि Narendra Modi ji and BJP governments अपने अपोजिशन, अपने दुश्मनों से काफ़ी ज़्यादा मशहूर है पब्लिकों में, यानी प्रजा में, पब्लिक के अंदर, जनता के के सामने उनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा है अपने दुश्मनों के मुकाबले में। दुश्मन मतलब अपोजिशन मतलब Congress. अब उनको फेवरेबल, उनको कितने लोग पसंद करते हैं इंडिया के, आप ये देखिए कि Narendra Modi जी को 88% लोग पसंद करते हैं। ये फेवरेबल ग्रीन वाला इंडिकेट कर रहा है, मतलब पसंदीदा उनके कि 88% जनता उनको पसंद करती है इंडिया में, जबकि 10% जो है अनफेवरेबल है। इसी तरीके से आप देख सकते हैं Rahul Gandhi को सिर्फ 58%, सोनिया गांधी को 58 7% एंड अरविंद केजरीवाल जो है 39% सबसे कम है। इस तरीके से आप पार्टी वाइज देखिए, यहाँ पर पार्टी वाइज दिखा रहा है कि BJP गवर्नमेंट को 84% जनता पसंद करती है और 59% सिर्फ इंडियन नेशनल Congress को, जबकि आपको सिर्फ 34%। अब दोस्तों, इस चार्ट के जरिए मैप ऑफ इंडिया दिया हुआ है, इसकी हम आसानी से समझ सकते हैं कि इनकी पॉपुलैरिटी कितनी है। कि PM Modi popularity spans across the length and breadth of India, कि हमारे जाहिर सी बात है कोई लीडर जब फेमस होगा और उसकी पार्टी वैसा काम करेगी तो फेमस होगी, तो अब जाहिर जाहिर सी बात है कि जनता भी उन्हीं को वोट देगी और वो पार्टी और हुकूमत करेगी। तो आप देखिए कि नॉर्थ में, नॉर्थ मतलब जम्मू कश्मीर से साउथ में नीचे हमारा कन्याकुमारी तमिलनाडु तक के, और ईस्ट में आसाम और अरुणाचल प्रदेश से लेकर वेस्ट में Gujarat तक सब जगह इनकी पॉपुलैरिटी फेमस है, इनको पब्लिक पसंद करते हैं। आपको दिखाता हूँ कि नॉर्थ में 84% पब्लिक, यानी नॉर्थ नॉर्थर्न स्टेट आते हैं हमारे जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश में 84% पब्लिक पसंद करते हैं। हम देखिए कि हालिया अभी एट प्रेजेंट पिछले छः महीनों के अंदर यूपी में इलेक्शन हुआ, पंजाब में Congress की हुकूमत है, हरियाणा में ऊपर आई, हिमाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में भी BJP लेड कोलिशन गवर्नमेंट है, ज़्यादातर वहाँ पर BJP की ही गवर्नमेंट है। लगभग हिंदुस्तान के, इंडिया के 29 स्टेट्स में, भारत के 29 स्टेट्स में से मोर देन 50% स्टेट में BJP की गवर्नमेंट है। अपकमिंग Gujarat Assembly इलेक्शन जो दो हज़ार सत्रह नौ दिसंबर या आठ दिसंबर को होने वाला है, ना सिर्फ Gujarat assembly election BJP government जीतेगी बल्कि 2019 का भी इलेक्शन, लोकसभा और पार्लियामेंट इलेक्शन BJP गवर्नमेंट जीतेगी। अब दोस्तों ये देखिए कि Narendra Modi rises in popularity while others dip in the last four years, कि हमारे मोदी जी पिछले चार वर्षों में उनकी पॉपुलैरिटी सिर्फ बढ़ी है, वो कैसे आप देखिए, और बाकी के लीडर्स की पॉपुलैरिटी घटी है। ये देखिए कि Narendra Modi जी 2013 में 78% लोग पसंद करते थे, लेकिन 2015 में 87% हो गया, 2016 में 81%, थोड़ा 6% गिरा, वो डिमोनेटाइजेशन की वजह से पब्लिक का को समझ में नहीं आया कि डिमोनेटाइजेशन एक्चुअल में है क्या, है ना। विमुद्रीकरण हमको शॉर्ट टर्म में तो परेशान किया, तकलीफ दिया, लेकिन लॉन्ग टर्म में एक बहुत अच्छा कारामद साबित होगा फ्यूचर में भी हमको।
है ना, क्योंकि उसने करप्शन को पे ताला लगाया, ब्लैक मनी पे रोकथाम की, है ना। डिमोनेटाइजेशन के बहुत से फ़ायदे हुए जो कि हमको फ्यूचर में नज़र आएंगे। अब ये देख लिया, ये देखते हैं कि 2017 में इनकी पॉपुलैरिटी 88% हो गई, यानी कि प्लस सेवन परसेंट की बढ़ोतरी हुई, जबकि Rahul Gandhi, सोनिया गांधी, अरविंद केजरीवाल की बतदरीज आप देख सकते हो कि सारे के सारे इन लोग घटे हैं, minus five, minus eight and minus eleven. तो हम कह सकते हैं कि दोस्तों कि यकीनन Gujarat Assembly Election भी यही जीतेगी। अब दोस्तों इस इस इमेज से आपको पता चलेगा कि PM Modi's handling of various issues receive a thumbs up, कि मोदी जी ने कैसे इश्यूज़ को, प्रॉब्लम्स को, पब्लिक के प्रॉब्लम को सॉल्व किया और पब्लिक ने उसे सराहना भी की, थम्स अप दिया। वो एक एक के एक एक करके देखते हैं कि अनएम्प्लॉयमेंट का जो इश्यू था, हमारे कंट्री का सबसे बड़ा इश्यू अनएम्प्लॉयमेंट है, तो उन्होंने 78 परसेंट, सेवेंटी टू परसेंट, ये बहत्तर प्रतिशत तक के सॉल्व किया। टेररिज्म 71% सॉल्व किया। करप्शन जो कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम था, जो हमारी इकोनॉमी को दीमक की तरह चाट रहा था, उन्होंने डीमोनेटाइजेशन या विमुद्रीकरण के जरिए उस पर रोक लगाई, है ना। जीएसटी लाया, वन नेशन वन टैक्स लाया। डिमोनेटाइजेशन के जरिए करप्शन पे कैसे पाबंदी लगी कि अब जब भी अब अब कोई बैंक भी जाता है 2 लाख के ऊपर वो कैश निकाल नहीं सकता है, कि 2 लाख के ऊपर गवर्नमेंट ने पाबंदी लगा दिया, आरबीआई ने पाबंदी लगा दिया कि जो भी लेन देन होगा वो या तो चेक के जरिए होगा या विदाउट कैश नेट बैंकिंग के जरिए होगा। और साथ ही साथ में डिजिटलाइजेशन को प्रमोट किया है। इसकी इसकी वजह से क्या होगा कि हमारी इकोनॉमी में ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता आएगी और हमारी इकोनॉमी बढ़ेगी, पुअर को उसका बेनिफिट मिलेगा, हमारे जो रिसोर्सेस है वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूट होगी, सबको, सबका साथ और सबका विकास होगा। पुअर, हेल्पिंग पुअर के लिए उन्होंने कहीं पीडीएस योजना की, आधार को बैंक से लिंक किया, आधार को पीडीएस से लिंक किया, आधार मैंडेटरी किया, यानी कि अब कोई जो ब्लैक मार्केट, जो पीडीएस वाले पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में जो ब्लैक मार्केटिंग होती थी, है ना, गरीबों का हक मारा जाता था, वो गरीबों का हक मारा नहीं जाएगा और बेनिफिशियरी जो गरीब पर्सन होगा वो अपना थंब लगाकर ही उसे राशन मिल सकता है। एयर पोल्यूशन को बहुत हद तक कम किया, राइजिंग प्राइजेस को भी, इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया। And the situation is come Kashmir में कैसे टैकल हुई कि डिमोनेटाइजेशन के बाद से और जीएसटी वगैरह के बाद से, और जब से BJP गवर्नमेंट आई है वहाँ पर कश्मीर में भी पीडीएस पीडीएस वहाँ की जो रूलिंग गवर्नमेंट के साथ कोalition गवर्नमेंट बनाई है, तो वहाँ पे कश्मीर का जो स्टोन पेल्टिंग इशू था वो, वो उस, उस पर भी बहुत हद तक काबू पाया। फिर मैं देख सकते हो दोस्तों कि under Modi government Indians remains very satisfied with the working of democracy and government. जो हमारी डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी मीन्स पीपल्स गवर्नमेंट, 85% का ट्रस्ट मोदी जी और उनकी BJP गवर्नमेंट पर है, जबकि सेटिस्फाइड है 79%। तो ये सब डेटा से हम कंक्लूड कर सकते हैं दोस्तों कि आने वाले असेंबली Gujarat Assembly Election में BJP यकीनन जीतेगी और इवन ना सिर्फ ये जीतेगी बल्कि 2019 का जो लोकसभा पार्लियामेंट का इलेक्शन भी इलेक्शन है वो भी BJP गवर्नमेंट जीतेगी, क्योंकि उन्होंने काम वैसा किया है। पब्लिक जो पढ़ी लिखी पब्लिक है, जो जानकारी एनालिसिस की है, वो समझदार पब्लिक ज़रूर इनको वोट देगी। तो thank you for watching this video. अगर आपको ये पसंद आए तो आप लाइक एंड शेयर कीजिए, शेयर का ऑप्शन है, और हमारे चैनल को मिस zedtech चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो एक बेल का ऑप्शन होगा कि जब भी हम नई वीडियो बनाएंगे तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। So have a nice day, thank you for watching this video.